Hello my dear students, जी हाँ, आपने बिल्कुल सही पढ़ा थंबनेल में कि एनसीईआरटी के class twelfth part one first chapter solution में एक ऐसा भी फॉर्मूला है बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि कोई भी टीचर उस फॉर्मूले पर किसी भी तरह के न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस नहीं करवाता, न उसके बारे में ज़्यादा कुछ बताता है, पढ़ाते ही नहीं है, सभी उसको स्किप कर जाते हैं। लेकिन अगर उससे न्यूमेरिकल आ गया फिर क्या होगा आपका? तो आज हम उसी छिपे हुए फॉर्मूले को पढ़ने जा रहे हैं जो एनसीईआरटी की बुक में है, लेकिन बहुत कम टीचर हैं जो उस फॉर्मूले को पढ़ाते हैं, और उस कम में भी बहुत कम ऐसे टीचर हैं जो उस फॉर्मूले पर बेस्ड numericals की भी प्रैक्टिस करवाते हैं। तो आज हम उसी छिपे हुए रुस्तम को पहचानेंगे, उस छिपे हुए फॉर्मूले को देखेंगे और समझेंगे उसके numericals को। तो चलिए देखते हैं आखिर वो हमारा फॉर्मूला क्या है जो chapter one class twelfth chemistry solution chapter का है। तो ये है हमारा वो most dangerous formula of chapter one solution क्या है, this one. जी हाँ, ये आप एनसीईआरटी के बुक में आपको ये फॉर्मूला नंबर 1.37 और 1.38 के रूप में दिखेगा। ये जानबूझ के मैंने ये लगाया है ताकि आपको ये प्रूफ मिले, ये पता रहे कि हाँ ये एनसीईआरटी की बुक में कहाँ दी गई है। तो जनरली हम जब depressioninfreezingpoint और एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट्स के न्यूमेरिकल करते हैं तो हमें केएफ और केबी की वैल्यू दी गई होती है, बट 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 कभी-कभी ऐसा होगा केएफ और केबी की वैल्यू नहीं दी गई होगी, हमें उसे इस फॉर्मूले की मदद से कैलकुलेट करना होगा। अगर इस फॉर्मूले की जानकारी ही नहीं है आपको, या फिर आपने इस फॉर्मूले पर बेस्ड numericals को अच्छे से प्रैक्टिस नहीं किया है, तो फिर आप ऐसे न्यूमेरिकल को तो बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। तो मार्गदर्शन देना मेरा काम है, उस पर अभ्यास करके उसको, उस न्यूमेरिकल को, उसको प्रैक्टिस करके अपना बनाना आपका काम है। तो चलिए एक बार देखते हैं कि यहाँ हमारा जो ये अलग-अलग सिंबल है वो किस चीज़ को रेफर कर रहा है। तो इसमें हमें ये मालूम है कि के एफ जो है ये molal depression constant की बात करता है, तो ये molal depression constant है, या फिर हम इसे cryoscopic constant के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो cryoscopic constant. इसी तरह के बी की बात करें तो ये molal elevation constant है, तो ये molal elevation constant है, या फिर हम इसे ebullioscopic constant के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो ये हो गया के एफ और के बी के की बात। आर, आर हमारा यहां कहलाता है क्या, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, जिसकी कई सारी वैल्यूज होती हैं, प्रेशर के टर्म में भी होता है और जूल के टर्म में भी होता है। तो देखिए यहाँ एक चीज है, वो क्या है, डेल्टा एच, जिसे हम एंथैल्पी चेंज के तौर पे थर्मोडायनामिक्स चैप्टर क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है। तो एंथैल्पी मतलब एनर्जी की बात कर रहा है। दैट मीन्स यहाँ आपको आर की वो वैल्यू लेनी है जिसमें एनर्जी वाली यूनिट हो, यानी जूल वाली यूनिट हो। तो ये हमारा है 8.314 जूल पर केल्विन पर मोल। तो आर आपकी यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, ऑल्दो इसकी वैल्यू आपको न्यूमेरिकल में दी गई होगी, लेकिन अगर याद रख लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। ओके, यहाँ एम वन कहिए या इसी को हम एम ए कह दें, अभी तक बहुत कम यूज हुआ है, तो एम ए या M one, this is your molar mass of solvent. Okay, this is your molar mass of solvent. Very good. तो मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट वो आपका होना चाहिए in gram. Obviously molar mass जो हम निकालते हैं यू के टर्म में लिखते हैं या उसी को हम ग्राम पर मोल लिख देते हैं। अब यहाँ जो आपका ये टी एफ है, बेसिकली ये टी एफ यहाँ इक्विवेलेंट टू जो टी एफ नॉट अभी आप पढ़ते आ रहे थे उसके इक्विवेलेंट है। दैट मीन्स ये कह रहा है कि ये freezing, freezing point of pure solvent का, ठीक है, freezing point of pure solvent है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। तो अगर यहाँ पर आपका ये जो टीबी लिखा हुआ है तो ये इक्विवेलेंट टू जो अभी तक हमने टीबी नॉट पढ़ा है उसके इक्विवेलेंट है। देखो वहाँ हम बेसिकली जो न्यूमेरिकल हमने अभी तक किया है depressioninfreezingpoint और elevationinboilingpoint पे, तो हमने टीएफ जो है वो इम्प्योर सॉल्वेंट यानी कि सॉल्यूशन में सॉल्वेंट का फ्रीजिंग पॉइंट और टीबी सॉल्यूशन में सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट उसको लिया है। तो कंफ्यूज नहीं करना है, यहाँ पर प्योर सॉल्वेंट के लिए ही टीबी लिखा है और प्योर सॉल्यूट के लिए टीएफ लिखा है, ठीक है। तो आप ये मानना TB is basically TB naught and TF is basically TB naught, sorry TF naught. तो ये हमारा क्या हो गया, this is your boiling point of pure solvent, ठीक है, ये boiling point of pure solvent की बात कर रहा है। अब इसमें जो आपका ये है delta fuse एच, ये है आपका एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन। और ये एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन देखो आर, आर जो आपने यहां यूज किया है वो जूल के टर्म में यूज किया है, तो एंथैल्पी की जो यूनिट है वो भी हमारा जूल के टर्म में होना चाहिए। तो वैसे हमेशा ध्यान रखना किलो जूल पर मोल में दी गई होगी, लेकिन ध्यान दीजिए कि किलो जूल पर मोल में इसकी यूनिट है, बट are जो हम यहां ले रहे होते हैं वो जूल में है, है ना ट्विस्ट। Are की वैल्यू हमने क्या ली थी 8.314 जूल पर केल्विन पर मोल, लेकिन जो एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन है इसका यूनिट आपको जो दिया गया होगा किलो जूल पर मोल में दिया गया होगा, तो ये किलो जूल में नहीं लेना, तो आपको इसको पहले क्या करना, कन्वर्ट करना, कन्वर्ट टू जूल। इसके लिए आप क्या करोगे, बिल्कुल सही कहा आपने, जो फ्यूजन की वैल्यू दी गई होगी 1000 से उसे हम मल्टीप्लाई कर देंगे। इसी तरह ये डेल्टा वैप, जो डेल्टा वैप एच हमारा है, ये हमारा एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन है, क्योंकि देखो जब आप बॉयल करोगे तो चीजें वेपराइज होती हैं, ठीक है, तो इसीलिए वेपराइजेशन। और यहां भी जो आपको यूनिट दी गई होगी वो होगी किलो जूल पर मोल में, जिसको आपने कन्वर्ट करना है किसमें, जूल पर मोल में, ठीक है। इसके लिए आप उसको फिर से 1000 से मल्टीप्लाई कर दोगे। बहुत ही बढ़िया। अब यहां एक चीज और बता दूं कि ये 1000 का यहां क्या कंसर्न है। तो देखो 1000 क्यों चाहिए, तो हमारा जो ये के एफ है या के बी है, इसका यूनिट हम देखें तो ये होता है केल्विन केजी पर मोल, यानी टेम्परेचर हमारा केल्विन में और मास जो है वो केजी में चाहिए। लेकिन जो ये मास हमने यहाँ लिया है या जो मास हमने यहाँ लिया है वो ग्राम में लिया था, तो ग्राम में जो मास है उसको अगर हम 1000 से, जो मास ग्राम में लिया उसको 1000 से डिवाइड करेंगे, किसमें बदल जाएगा, बिल्कुल सही, किलोग्राम में बदल जाएगा, केजी में बदल जाएगा। तभी तो जाके के एफ और के बी का जो यूनिट है वो सेटिस्फाई होगा, क्योंकि ये ग्राम के टर्म में इसका यूनिट नहीं होता, किलोग्राम के टर्म में होता है। अब देख लो कितना ज्यादा यूनिट का कॉन्सेप्ट इन फॉर्मूलों में यूज हो रहा है, इसलिए कहा बहुत ही खतरनाक फॉर्मूला जो एनसीईआरटी के बुक में है, पढ़ाते बहुत कम टीचर हैं, ठीक है। तो ये दोनों फॉर्मूले पर एक भी न्यूमेरिकल नहीं दी गई है एनसीईआरटी की बुक में, ना कभी एक भी न्यूमेरिकल सीबीएसई के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है। लेकिन लेकिन, लेकिन एक बार एक क्वेश्चन सीबीएसई के सैंपल पेपर में आया था। अब सैंपल पेपर में आया है तो कभी भी वो बोर्ड एग्जाम में भी आ सकता है। तो वो numericals क्या था, चलिए जरा एक बार अब हम उस numericals को देखते हैं। तो वो numericals हमारा है, What is the freezing point of 0.4 molal solution of acetic acid having molar mass 60 U in benzene in which dimerizes to extent of 85%। यानी जो कॉन्सेंट्रेशन आपका दिया गया है, है ना, तो, आ, MOLALITY जो आपको दी गई है वो 0.4 एम है और आपको इसका डब्ल्यू बी, आ, डब्ल्यू बी का हमें, आ, पता नहीं है, डब्ल्यू बी तो नहीं दिया है ना, हम्म, हाँ डब्ल्यू बी का तो कोई ज़रूरत ही नहीं है, चलिए रहने दीजिए, ठीक है। मोलर मास का भी रहने देते हैं, या चलो जो मोलर मास दिया हुआ है एक बार लिख लेते हैं कि मोलर मास हमारा 60 ग्राम पर मोल दिया हुआ है। Benzene in which dimerizes to extent of 80%, dimerizes यानी दो यूनिट आपस में एसोसिएट हो रहा है। तो एन जो यहां पर है ये कह रहा है क्या, किसको बताता है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एसोसिएटेड, ठीक है, कितने मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़े। तो देखो डाई का मतलब होता है क्या, टू, दो, और मर का मतलब होता है यूनिट, यानी किसी भी मॉलिक्यूल का जब दो यूनिट आपस में जुड़ गया तो क्या उस प्रोसेस को कहते हैं डाइमेराइजेस। अब ऐसे ही जब बहुत सारे मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़ जाते हैं तो उसको कहते हैं कि ये पॉलीमराइज हो गया, है ना, तो ये हो गया। अब एक्सटेंट ऑफ 85%, तो ये हमारा परसेंट अल्फा है कि 85% हमारा एसोसिएट हुआ है, यानी ये पार्शियल ASSOCIATION का केस है, कंप्लीट ASSOCIATION का केस नहीं है। कंप्लीट ASSOCIATION होता तो 100% होता, पार्शियल ASSOCIATION है इसलिए 85%। लेकिन हमें परसेंट अल्फा नहीं, अल्फा चाहिए। अल्फा जिसे यहां पर अब हम कहेंगे क्या, डिग्री ऑफ ASSOCIATION, है ना। अगर ये DISSOCIATION का केस होता तो उसे हम डिग्री ऑफ DISSOCIATION कहते। अब चाहे ये डिग्री ऑफ ASSOCIATION का केस हो या डिग्री ऑफ DISSOCIATION हो, अल्फा की वैल्यू हमेशा 0 से बड़ी और 1 से छोटी होनी चाहिए। और अब देखो जब इसका परसेंट हटाओगे तो 0.85 आ जाएगा, तो सही है ना भाई, आ गया। अब कह रहा है फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ बेंजीन, यानी T F naught, T F naught की वैल्यू है 8.4 kelvin. Okay, and, uh, molar heat of fusion यानी डेल्टा फ्यूज एच, इसकी वैल्यू आपको दी गई है 10.042 किलो जूल पर मोल। ओके, बहुत ही बढ़िया भाई, चलिए ये भी आ गया, तो सारी चीजें हो गई। कैलकुलेट क्या करना है, चलिए जरा हम इसको लिख लेते हैं। तो कैलकुलेट हमें करना है कि what is the freezing point of molal solution, यानी freezing point of solution, that means T F is equal to question mark, हमें ये निकालना है। बहुत ही बढ़िया भाई, टी एफ निकालना है। तो सबसे पहले क्या करना है, टी एफ से रिलेटेड क्या फॉर्मूला हमारे पास है, कौन-कौन से फॉर्मूले हैं उसको रिकॉल कीजिए। तो टी एफ से रिलेटेड हमारे पास एक ही फॉर्मूला है, और वो कौन सा फॉर्मूला है कि delta T F is equal to T F naught minus T F, है ना, ये फॉर्मूला होता है। Delta T F is equal to T F naught minus T F. अब देखो टी एफ नॉट की वैल्यू हमें दी गई है, टी एफ नॉट की वैल्यू हमें दी गई है, टी एफ हमें निकालना है। इसका मतलब ये तीसरी वैल्यू जो डेल्टा टी एफ की है, ये डेल्टा टी एफ है, हमें ये भी पता चल जाए तो हम आसानी से इस फॉर्मूले से टी एफ कैलकुलेट कर सकते हैं, है ना। बहुत बढ़िया। अभी भी क्वेश्चन में ट्विस्ट है, अभी भी एक चीज़ है जो यहाँ छिपी हुई है, हमें उसे भी कैलकुलेट करना है, बिना उसके तो हमारी कैलकुलेशन बिल्कुल अधूरी है। तो बार-बार आपसे कहा है कि अगर किसी क्वेश्चन में ASSOCIATION या DISSOCIATION जैसे टर्म आइदर डायरेक्टली आ जाए या इनडायरेक्टली आए, जैसे ये कह रहा है डाइमराइज हो गया, डाइमराइज मतलब दो यूनिट आपस में जुड़ गए, that means dimerise मतलब क्या हुआ, दो मॉलिक्यूल एसोसिएट हो रहे हैं, है ना। तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एसोसिएट दो, तो क्वेश्चन के अंदर ASSOCIATION का टर्म आया ना, इनडायरेक्ट ही सही आया ना, तो I is equal to question mark, यानी van't Hoff factor वो भी अप्लाई करना है। बहुत ही बढ़िया भाई। इसका मतलब डेल्टा टी एफ का जो फॉर्मूला हमारा होता है, अब अगर उस फॉर्मूले को देखें along with van't Hoff factor, तो हमारा क्या होगा, तो ये होता I into K F into molality. तो देखिए MOLALITY आपको दी गई है, बहुत ही बढ़िया, MOLALITY आपको दी गई है, आई आपको निकालना है।
तो आई MOLALITY एक चीज दी गई है आपको, अब यहाँ आई भी नहीं मालूम और के एफ भी नहीं मालूम है, ना आई पता है ना के एफ पता है। अब दो दो चीजें अननोन है तो फिर डेल्टा टी एफ कैसे निकलेगा? मतलब फिर से हमारा आया कि अब हमें के एफ की वैल्यू भी पता होनी चाहिए। तो अब ये रिवर्स प्रोसेस में हमारी कैलकुलेशन होगी। देख लो कैसे कैसे हमें numericals बनाने होते हैं। जो ये स्टेप्स मैंने आपको बताया है, जो हायरार्की आपको बताया है, जो थॉट प्रोसेस कैसे आपको अप्लाई करना है numericals के लिए, अगर इसे आप प्रॉपर तरीके से प्रैक्टिस कर लेते हैं और हर बार numericals बनाते समय इस चीज़ को ध्यान से लेके चलते हैं तो कभी भी ये दिक्कत नहीं आएगी कि हमें तो ये पता ही नहीं चला कि इस numericals को सॉल्व कैसे करना था, है ना। देखो हमने क्या करा, पहले सारी वैल्यूज लिख ली, हर एक चीज़ लिख लिया, फिर जो क्वेश्चन पूछा गया टी एफ वो लिख लिया। फिर हमने क्या किया, इस टी एफ को निकालने के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला है, देखो क्या वैल्यू दी गई है, हम उसकी तरफ नहीं गए, हमने पहले ये देखा कि इसको निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला कौन सा है। उस फॉर्मूले को लिख लीजिए और फिर देखिए कि क्या उस फॉर्मूले में से जिस चीज को निकालना है उसको छोड़ के बाकी की सभी की वैल्यू दी गई है। तो हमने देखा भाई कि एक फिर से अननोन है, तो तुरंत हमने उसको लगा दिया क्वेश्चन मार्क कि भाई ये अननोन है तो ये चाहिए हमें, ठीक है। अब देखो delta T F is equal to हम के एफ इंटू एम भी लिख सकते थे विदाउट आई। ये आई का कॉन्सेप्ट कैसे हमें पता चला, हमने देखा कि इसने क्वेश्चन में डाइमेराइज कहा है। डाइमेराइज मतलब दो यूनिट आपस में जुड़ रहे हैं, जुड़ रहे हैं मतलब एसोसिएट हो रहे हैं। दैट मीन्स क्वेश्चन में इनडायरेक्टली ASSOCIATION का कॉन्सेप्ट आ गया। And we know very much कि whenever the association और dissociation term will come in the numerical, we will have to use van't Hoff factor. इसलिए हमने आई को भी क्वेश्चन मार्क लगाया और फिर इसके फॉर्मूले में आई भी लगा दिया। तो आई हमें चाहिए, के एफ चाहिए और MOLALITY चाहिए। हम फिर से देख रहे हैं, हमें MOLALITY मालूम है, आई तो हमने देख लिया कि आई हमें नहीं मालूम है, लेकिन यहाँ आई का फैक्टर लगना है तो हमें आई भी कैलकुलेट करना है और हमें के एफ भी नहीं मालूम है। तब यहाँ ध्यान जाएगा कि भाई ये फ्यूजन की इंथैल्पी जो दी गई है ये क्यों दी गई है। तो अब यहाँ पर हमारा वो हिडन फार्मूला एनसीईआरटी का यूज होगा जिस पर कोई numericals नहीं है एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक में, इसलिए उस फॉर्मूले को जनरली कोई टीचर पढ़ाते भी नहीं है, उसके बारे में बताते भी नहीं है। भाई मान लो अभी भी कि जो पैटर्न अभी बदला है सीबीएसई का, हो सकता है कि numericals ना पूछी जाए, फॉर्मूला तो पूछ सकता है कि which among the following is correct relation of K F या के बी, और ये चार फॉर्मूले दे देंगे, थोड़ा बहुत चेंज कर देंगे। तो अगर फॉर्मूला ही आपने नहीं पढ़ा है तो कैसे ऐसे क्वेश्चन का आंसर कर पाओगे, है ना। समझ रहे हो ना, मैंने क्या कहा कि ये जो फॉर्मूले हमने के एफ और के बी का देखा उसी को थोड़ा सा मॉडिफाई करके तीन गलत बना देगा, एक सही फॉर्मूला रखेगा।
उसी को आपको टिक करना है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि ये न्यूमेरिकल आएगा। ये जो न्यूमेरिकल अभी आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं ये सीबीएसई के सैंपल पेपर में था और ये कोविड से पहले आया था, तो थोड़ा पुराना है, लेकिन सीबीएसई ने अपने सैंपल पेपर में इस क्वेश्चन को इंट्रोड्यूस किया था। तो चलिए भाई, तो हमें सबसे पहले केएफ निकालना है, फिर आई निकालना है, फिर डेल्टा टीएफ निकालना है, तब जाके हमारा टीएफ निकल जाएगा। देख लो कितनी सारी अननोन चीजें हैं निकालने के लिए। चलिए भाई, तो केएफ निकालने के लिए तो केएफ का फॉर्मूला हमने देखा कि हमें चाहिए यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट और सॉल्वेंट का मोलर मास इनटू सॉल्वेंट का freezing point delta T F naught और उसका स्क्वायर करना है। ठीक है, तो मैंने थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया। एनसीईआरटी के बुक में ना ये नॉट नहीं लगाया है, लेकिन हमें ये मान के चलना होगा कि ये प्रॉपर, क्योंकि देखो के एफ जो है या के बी, ये प्रॉपर्टी है किसकी, ये प्रॉपर्टी ऑफ सॉल्वेंट है। ये सिर्फ सॉल्वेंट पर डिपेंड करता है। अगर हमने चार अलग-अलग सॉल्यूशन बना दिए, एक में नमक, एक में चीनी, एक में हमने, आ, यूरिया और एक में कोई और मान लो कंपोनेंट डाल दिया है, अलग-अलग सॉल्यूट यूज किया है सभी में, ठीक है, लेकिन क्या है, सभी जगह सॉल्वेंट सेम है, तो उन सभी के लिए के एफ की वैल्यू या के बी की वैल्यू हमेशा सेम होगी। तो के एफ और के बी कांस्टेंट है for a particular solvent. Solvent बदलेगा, के एफ के बी की वैल्यू बदल जाएगी। तो ये चूँकि सिर्फ सॉल्वेंट से रिलेटेड है तो ये ध्यान रखिएगा कि मास भी, मतलब मोलर मास, तो ये मोलर मास भी सॉल्वेंट का है, सॉल्यूट का नहीं। ये फ्रीजिंग पॉइंट भी सॉल्वेंट का है प्योर स्टेट में। और डिवाइड क्या करते हैं हम 1000। क्यों किया था इस 1000 को? क्योंकि जो मोलर मास होता है वो बाय डिफॉल्ट हमारा ग्राम में निकल के आता है, है ना। यूनिट क्या लिखते हैं मोलर मास का? ग्राम पर मोल। इसको किलोग्राम में बदलने के लिए 1000 से यहां इसको डिवाइड किया। इनटू अब हमें क्या चाहिए, डेल्टा फ्यूज एच, ठीक है। तो ये सारी वैल्यू हमें पुट करनी है। तो आर की वैल्यू कही थी कि जूल के टर्म में 8.314 इंटू मोलर मास, तो ये बेंजीन है, तो कार्बन, कार्बन 12 है तो बारह छक बहत्तर यानी ट्वेल्व सिक्स जा seventy two, seventy two plus six seventy eight, तो सॉल्वेंट का मोलर मास 78 आ गया। इनटू टी एफ नॉट यानी प्योर स्टेट में, तो ये हमारा 278.4 दिया हुआ है, तो 278.4 इंटू 278.4 हमने स्क्वायर करने की जगह इसे अलग-अलग लिख दिया है, मे बी चीजें थोड़ी सी कट जाए आसानी से। अपॉन 1000 इंटू, अब डेल्टा फ्यूज एच लिखना है जिसकी वैल्यू हमारे पास है 10.04 फोर टू, लेकिन ध्यान दीजिए ये हमारा किलो जूल में है और आर की जो ये वैल्यू है 8.314 ये जूल में है, तो एक जूल और एक किलो जूल ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, ऐटा चलबे नाय। सेम यूनिट होनी चाहिए। किलो जूल इसको भी बना दीजिए, नहीं तो इसको किलो जूल से जूल बना दीजिए। अब देखो इसको किलो जूल में है, जूल बनाना है तो इसको भी क्या करना होगा, थाउजेंड से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए। बहुत ही बढ़िया। तो ये के एफ, अब इस के एफ को अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा 5 केल्विन केजी पर मोल निकल के आएगा। तो के एफ की वैल्यू हमारी हो गई सॉल्व, है ना। अब हमें अगला स्टेप में क्या था, सबसे नीचे के एफ आया था, फिर उसके ऊपर आई, फिर उसके ऊपर डेल्टा टी एफ, फिर डेल्टा टी एफ के ऊपर टी एफ। तो अब हमें आई निकालना है, यानी van't Hoff factor. चलिए भाई जरा van't Hoff factor निकालते हैं, देखते हैं van't Hoff factor कैसे निकलेगा। तो अब हमारे पास ये है एसिटिक एसिड, तो C H three C double O H, इसका दो मॉलिक्यूल हम लेंगे। क्यों? क्योंकि इसने कहा है कि डायमेराइज हो रहा है, यानी इसके दो मॉलिक्यूल आपस में एसोसिएट हो रहे हैं। तो इसको हमने फिर इस तरह से लिख दिया, इस तरह से दिखा दिया कि ये दो अलग-अलग मॉलिक्यूल थे जो एसोसिएट हो गए, तो होल ट्वाइस हो गया। अगर तीन होता तो यहाँ थ्री लिखते, वहां होल थ्राइस कर देते, ठीक है। अब देखो हम चूंकि van't Hoff factor निकालने जा रहे हैं तो उस केस में इसका इनिशियल नंबर ऑफ मोल्स हम क्या लेंगे, वन लेंगे, ठीक है। और इधर क्या होगा, जीरो। वेरी गुड। अब आफ्टर ASSOCIATION, अगर DISSOCIATION हुआ होता तो आफ्टर DISSOCIATION लिखते, यहां ASSOCIATION हो रहा है इसलिए आफ्टर ASSOCIATION. अब आफ्टर ASSOCIATION यहां देखो अल्फा बाय टू, जो भी मॉलिक्यूल्स उसका जितना भी मॉलिक्यूल्स एसोसिएट हुआ ना उसको डिवाइड कर देते हैं, तो अल्फा बाय टू। अब यहां पर भी हम क्या करेंगे, वन माइनस अल्फा बाय टू। लेकिन एक ट्विस्ट है, इक्विलिब्रियम जो क्लास इलेवेंथ में आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा तो ये चीज़ समझी होंगी कि जो भी यहाँ पर न्यूमेरिक प्रीफिक्स होता है उससे हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। अगर ये वन होता तो ये ऐसे ही अल्फा बाई टू ही रह जाता, लेकिन यहाँ टू मोल था तो टू कर दिया। अब ये टू और टू कैंसिल हो गया तो यहाँ पर बच गया वन माइनस अल्फा, ठीक है। तो ये वन माइनस अल्फा रह गया, यहाँ अल्फा बाई टू। अब हमें आई निकालना है, तो I is equal to क्या है कि total number of moles after association. अगर DISSOCIATION का केस हुआ रहता तो आफ्टर DISSOCIATION लेते और divided by number of moles टेकन इनिशियली, आपने इनिशियली कितना लिया था नंबर ऑफ मोल्स, वो डिवीजन के तौर पे लिखना है। तो देखिए 1 minus alpha plus alpha by 2 divided by 1। अब 1 का तो कोई औचित्य ही नहीं है डिनोमिनेटर में, है ना, यानी कि 1 की तो कोई मतलब ही नहीं है डिनोमिनेटर में। तो अब ये क्या होगा, इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 1 माइनस अल्फा बाय 2, है ना, यहाँ 1 अल्फा अल्फा बाय 2 माइनस करेंगे तो 1 माइनस अल्फा बाय 2, तो I is equal to हो गया 1 माइनस अल्फा बाय 2। अल्फा की वैल्यू हमने निकाली थी ना 0.85, तो ये हो गया 1 माइनस 0.85 डिवाइडेड बाय 2, तो ये हो गया जीरो पॉइंट दो चौका आठ, दो दूना चार, दो पच्चे दस। तो I is equal to हो जाएगा 1 माइनस जीरो पॉइंट फोर टू फाइव, अब माइनस कर दिया तो 5 और ये सात दो नौ, पाँच चार नौ, फाइव पॉइंट फाइव सेवन फाइव, तो आ गया आई की वैल्यू पॉइंट फाइव सेवन फाइव। अब क्या ये आई की वैल्यू सही आई भी है या नहीं? आप कहोगे सर हमें कैसे पता चलेगा सही आई है या नहीं आई? तो हमने आपसे कहा था कि हम लॉजिकली चेक कर सकते हैं कि क्या ये वैल्यू जो आई है वो सही वाले रेंज में है कि नहीं। हाँ, जो आया है एग्जैक्टली उसके विषय में नहीं कह सकते कि ये सही आया है या नहीं आया, लेकिन इतना समझ सकते हैं कि हाँ ये सही के रेंज में है या नहीं है। कैसे? तो देखो मैंने ये कहा था कि ASSOCIATION का केस जब भी होगा तो आई की जो वैल्यू होगी, आई की वैल्यू लेस देन 1 होगी, और जब DISSOCIATION का केस होगा तो आई की वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन 1 होगी, है ना। ये ऑलवेज वाला कंडीशन है कि ASSOCIATION के केस में आई हमारा लेस देन 1 और DISSOCIATION के केस में आई हमारा ग्रेटर देन 1 होता है। ओके, लेस देन 1 आया ना, तो इसका मतलब सही है ये, ठीक है। ओके भाई, तो आई की वैल्यू पता चल गई 0.575, के एफ की वैल्यू पता चल गई 5, MOLALITY 0.4। अब डेल्टा टी एफ आ जाएगा, बहुत बढ़िया। अब तो मुझे लगता है कि मेरे सॉल्व करने से पहले आप लोग सॉल्व कर चुके होंगे और आंसर मैच भी कर चुके होंगे। चलिए delta T F is equal to हो गया आई के एफ एम, है ना, तो I into K F into M, I हमारा आया 0.575, के एफ की वैल्यू आ गई 5 इंटू 0.4, तो इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, पाँच चौका बीस, है ना, फाइव फोर जा ट्वेंटी, एक डेसिमल तो जीरो खत्म हो जाएगा। चलो लगा देते हैं जीरो, तो ये जीरो का कोई मतलब नहीं। अब इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो पचे दस, दो सत्ते चौदह, एक पंद्रह, दो पचे दस और एक ग्यारह और एक दो तीन, तो वन पॉइंट वन फाइव। तो ये हमारा आ, कह लो सीधा कि आ, इतना कैल्विन ले लो या डिग्री सेल्सियस ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब delta T F is equal to हमने देखा T F naught minus T F होता है, है ना, T F naught minus T F. हमें निकालना है ये टी एफ, तो इसको इधर भेजेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, इधर आके ये फिर माइनस हो जाएगा, यानी कि T F is equal to हो जाएगा T F naught minus delta T F. अब T F is equal to, तो टी एफ नॉट कितना था 278.4 माइनस उसमें कितना कर देना है 1.15, तो 1.15, ठीक है। तो 10 में से 5 गया 5, 3 में से गया 2, 8 में से गया 7, 7 2, तो 277.25 कैल्विन, ये हमारा टी एफ आ गया, ये हो गया आंसर। तो देखो ये कैल्विन में लिया है इसलिए क्या किया यहां हमने, आ, क्योंकि ऑलरेडी ये कैल्विन में था इसलिए इसको हमने कैल्विन में ही रखा, ठीक है। डिग्री सेल्सियस में होता तो हम ये डिग्री सेल्सियस में लेके चल लेते। ओके, था धांसू क्वेश्चन, खतरनाक था कि नहीं था, जरूर बताइएगा कमेंट करके, आप लोगों के कमेंट का इंतजार रहेगा।